असलाम अलेकुम टोल उफ यू वालकम वन्स अगें टो आज यूट्यूब चैनल यूनानी स्कॉलर तो चलिए स्टुएंट्स बिना देर की हम दो शुरू करते हैं आज का टॉपिक आज हम पढ़ेंगे धनाप के बारे में धनाप बहुत ही इंपॉर्टन टॉपिके से अदल लगा और ये अक्सर एक्जाम में भी इसलाहात ये पूँच ली जाती है धनाप क्या है किस दवा के लिए मक्सूस है और अक्सर वायवा में भी एक्जाम नाप पूँच लेते हैं धनाप दर असल क्या होता है जो अबरक होता है अबरक को मुसफ़ा करने के अमल को हम आप कहलाता है इसमें हम क्या करते हैं अब्रक आप सभी लोग जानते होंगे अब्रक एक मादनी दवा है जो परतों की शकल में चमकदार परतों की शकल में यह होता है और यह इसको अगर हाथ से तोड़ा जाए तो यह हाथ से तोड़ने पर तूट जाता है चूर चूर हो जा चोटे-चोटे उसके पीसीज हो जाते हैं फिर हम इसको क्या करेंगे एक पोटली बनाएंगे कपड़े क्या और इस पोटली में हम अबरक को रख देते हैं इस पोटली में क्या करते हैं अब्रक के साथ हम छुटे-छुटे से पत्थर डाल देंगे या फिर धान डालते हैं जो धनाब कालोस बना है यह सी धान से बना है क्योंकि ज्यादा तर जो हम अब्रक के साथ इस पोटली में शामिल करते हैं तो हम धान शामिल करते हैं लेकिन अगर आपके पास धान मौजूद नहीं है तो उसके लिए चुटे-चुटे पत्थर भी डाल सकते हैं और फिस सीड तुक्म का इस्तमाल भी कर सकते हैं उस पोटली में हम अबरक के साथ तुक्म भी डाल सकते हैं पत्थर भी लेकिन कॉमल है जो डाला जाता है इस प्रॉसेस में अब्रक के साथ वो धान शामिल किया जाता है इसलिए इसको धना भी नाम देते हैं यह हम यह धान और सीडिस में क्यों शामिल करें ताकि जब हम इस पोटली में अब्रक के साथ धान या यह भी यह बीश शामिल करके कि इसको जहां हाथ से रगडते हैं, तो हाथ से रगडने से क्या होता है, फ्रिक्शन पैदा होता है इसके बीच में, अब्रक के और धान के बीच में फ्रिक्शन की वजासे ही जो अब्रक है हमारी है, बहुत छुटे छुटे टुकडों में ये तकसीम हो जाती है, इस तरह से अब्रक के जो बारीक अजसा होते हैं वो कपड़े से छन कर पानी में चले जाते हैं और जो मोटे अजसा होते हैं वो पोटली के अंदर ही रह जाते हैं यहां अब्रक का मुसफ़ा करने का मकसद यह होता है कि अब्रक का हमें एक तो हालूद की कि जो में कसाफ़ते उस से वो पाक हो जाया दूसरा उस का हमें इंतिहाई बारीग सप पासिल करना होता है जयो कि लहनाब के प्रousseसुसे मम करते हैं जब यह पूरा हो जाता है तो हम क्या करते हैं पोटली को पानी से निकाल कर अलग कर लेते हैं और पानी पानी के अंदर जो च्छन के उसको हमने जब फ्रिक्षन पैदा किया उसको पोटलिक हमने हाथ से दबाया तो जो च्छन कर अबरग पानी में जमा हुई है उसको हम क्या करेंगे कुछ दिर के लिए उसको पानी में छोड़ देते हैं ताकि वह आएसा ऐसा जो बारी-बारी के अबरग पानी में मौझूद है वो तहनशीन हो जाए यानि कि सेडिमेंट हो जाए और फिर उसको पानी को उपर से निधार कर अलैदा कर लेते हैं और अबरग जो हमें नीचे मिल गई है सेडिमेंट हुई उसको हम अलग करके उसी को अबरग को इस्तिमाल किया जाता है क्य कुए अब्रक के साथ पोटली में आमतोर पर धान शामिल किया जाता है। इसी मुनाजबत से इस अमल को धनाब कहते हैं धान प्लस आप, आप कहते हैं पाने को। इसी लिए पॉसेस को धनाब नाम दिया गया है। अब्रक मुसफ़ा का एक दूसरा नाम भी है। अब्रक मुसफ़ा को अब्रक महलूब भी हम कहते हैं। महलूब बनाए हलीब से, हलीब कहा जाता है दूद को। इसकी वज़ा यह होती है कहे जाने की कि जब इसको हम पानी में डाल का हाथ से मलते हैं तो जो पानी होता है वो एकदम सब्धा दूद जैसा दिखने लगता है और इसी मुनादबत से इस अमल को हम अब्रक महलूप कहते हैं तो कोई आप से पूचे up अब्रक धनाब, अब्रक महलूप क्या है? तो मुसफ़ा अब्रक को अब्रक धना आप कहा जाता है अब्रक महलूब हम गहते हैं अब्रक को अगर मुसफ़ा ना किया जाए तो क्या होगा अब्रक को अगर हम मुसफ़ा नहीं करते हैं तो यह जो हम इसको ओरली इस्तिमाल कराते हैं यानि के मरी इसको हम मुख के जरी इसको जब इस्तिमाल कराया जाता है तो यह मरी खलक में और मरी में यानि के थ्रोट में और इसोफेगस में यह चिपकने लगता है अबरक की प्रापर्टी होती कि वो चिपकने लगता है इसलिए इसको मुसफ़ा होने के बाद भी इसको किसी बदर्खे के साथ बदर्खा उस चीज़ को कहते हैं जिसकी जरी हम दवा को इस्तिमाल करते हैं जाया वो पानी भी हो सकते हैं अगर हम पानी से दवा ले रहे हैं दूद से दवा ले रहे हैं या किसी अर्ख से शर्बस से दवा ले रहे हैं तो जिस भी चीज़ से हम दवा ले रहे हैं उसको पदर्खा कहते हैं तो अबरक का अगर हम इस्तमाल करते हैं तो इसके साथ लॉब में समग अर्भी का महलूल तयार किया जाता है। उसके महलूल में अबरग को डिजॉल्व करके इस्तिमाल कराते हैं। तो यह हमारे जो मरी में यानि कि ईसुफ ऐगस में और हलख में नहीं चिपकती है। और इसके नियशारते हैं कि अबरग के इंतिहाई बारी एक सफूफ होना चाहिए जो कि हमें धनाग के प्रोसेस से हासिल होता है। तो के स्ट्रोंट्स थैंक यू सो मच आई होप यू अडर्स्टैंड वेरी वेल। तो के